नमस्ते मित्रों, जय श्री राम, जय रेवर्त। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वीडियो थोड़ी सी लंबी बन सकती है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप आखिर तक देखना। मैं उस औषधि के बारे में भी बताऊंगा और कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी आपको दूंगा, कुछ भ्रांतियाँ उनको भी दूर करने का प्रयास करूंगा। तो इस वीडियो को आखिर तक देखना। यदि आपको मतलब कि चाहते हैं कि आपको कोई ऐसी जानकारी मिले जिससे कि आप दूसरों का जीवन बचा सकें या फिर किसी को अच्छी सलाह दे सकें। और साथ में मैं ये कहना चाहूँगा कि यदि आप इस काबिल हैं कि आपकी ऐसे स्थान पर हैं या फिर कोई ऐसा पद है आपके पास में जिससे कि आप इस औषधि के बारे में अधिक से अधिक जो है खोजबीन करें। और एक होता है ना, एक तरीके से यदि ये औषधि पास होती है तो अनेकों लाखों लोगों की जो है जान बचाई जा सकती है। क्योंकि देखिए, ये जो पुस्तक है ना सर्प चिकित्सा, स्वामी ओमानंद जी की लिखी हुई है, ये जल्दी ही मैं पीडीएफ में दूंगा और इसको भी आप पढ़ना। इसमें एक एक जानकारी जो है ओमानंद जी ने बहुत ही अच्छी प्रकार से दी है। पहले मैं बता देता हूँ स्वामी ओमानंद जी कौन थे। देखिए, स्वामी ओमानंद जी काफ़ी अच्छे वैद्य भी थे और सांप के काटे हुए का इलाज भी वो किया करते थे। अनेकों व्यक्तियों का जीवन उन्होंने बचाया और ऐसी अवस्था के व्यक्तियों का जीवन बचाया है जो कि मतलब डॉक्टर भी ये कह चुके थे कि अब ये नहीं बचेगा। और दोस्तों, ये उस समय की घटना है जिस समय की सभी प्रकार के जो सांप है ना, जो सर्प हैं, उनकी चिकित्सा हो भी नहीं पाती थी। आज से 30-40 साल पहले तक जिन सांपों को काटने से व्यक्ति मरता ही मरता था, उनको ये बचाया करते थे। लेकिन ये काफ़ी दुख का विषय है कि आज के समय में जो डॉक्टर आदि हैं वो आयुर्वेद को सिरे से नकार देते हैं, बिल्कुल नकार देते हैं, कहते हैं कि आयुर्वेद में दमी नहीं है, आयुर्वेद नहीं बचा सकता। सर्प को तो छोड़िए, वो इन चीज़ों को भी बिल्कुल नकार देते हैं कि आयुर्वेद किसी का मतलब कोई बीमारी भी ठीक कर सकता है। ये बिल्कुल गलत है। देखिए, कोई वैद्य है, डॉक्टर है, उसका मकसद जीवन का क्या है? उसका एक ही होना चाहिए कि हमें जो सामने व्यक्ति हमारे आया है किसी भी बीमारी का, उसका जीवन बचाना, उसकी रक्षा करना, ठीक। तो हर तरीके की तरफ मतलब आदमी को थोड़ा सा ये नहीं बिल्कुल एकदम सूखे हुए तने की तरह बिल्कुल खड़ा हुआ आंधी में उठ जाएगा, रुकेगा नहीं। तो दोस्तों, स्वामी ओमानंद जी जो हैं एक औषधि के बारे में बताते हैं। वो औषधि इतनी ज़बरदस्त बताई, उन्होंने कहा कि उन्होंने जितने भी प्रयोग किए ना इस औषधि के, सौ में से निन्यानवे व्यक्ति बचे हैं, एक परसेंट कौन व्यक्ति नहीं बचा वो भी जान लीजिए। स्वामी ओमानंद जी कहते हैं वो व्यक्ति नहीं बचा जो उसकी हालत इतनी ख़राब हो, हो चुकी थी, जो बिल्कुल बेसुध हो चुका था और मतलब गले से नीचे वो बूटी उसके गई नहीं, वो व्यक्ति।
मतलब ये जो दवा है ना, ये जो चूर्ण है, ये जो बूटी है, ये बस गले के नीचे जानी चाहिए, बाकी कार्य अपने आप ही कर देगी। पहले मैं आपको एक सत्य घटना सुनाता हूँ। देखिए, आर्य समाज का हमेशा से ही कार्य रहा है वैदिक धर्म का प्रचार करना और लोगों को आगे मतलब एक अच्छी जानकारी देना, एक ऐसी जानकारी देना जिससे कि लोग भटके हुए हैं और अंधविश्वास से दूर करना आर्य समाज का शुरू से ये कार्य रहा है। देखिए, बिहार में सिमडेगा कोई स्थान है, शायद मैं नाम लेने में थोड़ी सी गलती कर सकता हूँ, लेकिन इसी ऐसा ही कुछ नाम है। तो वहाँ पर क्या है कि आर्य समाज के काफ़ी अच्छे प्रचारक रहा करते थे, तो उनका नाम था सत्यमुनि जी। तो वो एक दिन ऐसे जंगल में से जा रहे थे, उनके पास में एक बूटी थी, तो वो उसको सुखाकर अपना शीशी आदि में रखा करते थे। तो जंगल में से जा रहे थे तो वहाँ पर एक व्यक्ति उनको ना मतलब कि ऐसी अवस्था में पड़ा मिला जिसका शरीर लगभग नीला हो चुका था और मुंह से नीले नीले झाग निकल रहे थे। वो तुरंत समझ गए कि सर्प रोग की चिकित्सा वो क्या करते, सर्प सर्प विष की चिकित्सा वो क्या करते। तुरंत समझ गए कि इसको किसी नाग ने डसा है। और उसकी अवस्था ऐसी थी कि मतलब कि वो बेहोश की अवस्था में था, लगभग मतलब ये लगा लीजिए मर ही चुका था वो व्यक्ति। अब समस्या ये उत्पन्न हुई उनके आगे, स्वामी जी के आगे, कि ना तो उनके पास में कोई जल था, ना कोई दूध था, ना कोई शहद था, कुछ था ही नहीं जिसके साथ में वो औषधि को मिलाते और उसको देते और वो उसके गले से नीचे जाती। तो उन्होंने क्या किया, आपको सुनने में थोड़ा अजीब लग सकता है। देखिए, उन्होंने तुरंत तुरंत क्या किया, पेशाब किया और उसमें उस औषधि को मिलाया और उस व्यक्ति के गले में दी नाक भींची और पिला दिया उसको, अंदर उसके गले से नीचे उतरी। तो वो व्यक्ति जो है धीरे धीरे कुछ समय के बाद में उसका विष जो है कम होने लगा और वो व्यक्ति होश में आ गया। उसके बाद में जब वो व्यक्ति होश में आया तो उन्होंने कहा, स्वामी जी मैं ऐसे कैसे मैं बच गया, मैं तो लगभग मर ही गया था, मुझे सांप ने डस लिया था। तो वो उनके पैर पड़ता है और कहता है कि आप मेरे साथ घर पे चलिए। काफ़ी प्रार्थना करता है लेकिन स्वामी जी नहीं जाते और उनको वो मतलब कि एक पुड़िया और दे देते हैं, कहते हैं कि ये और ले लेना आप जाकर, तुम बिल्कुल सर्प रोग ये जो विष तुम्हारे शरीर पर चढ़ा है ये बिल्कुल ही समाप्त हो जाएगा। ये मैंने एक उदाहरण आपको दिया है। मैं चलिए एक उदाहरण और आपको दे देता हूँ जो स्वामी ओमानंद जी ने इस पुस्तक में लिखा है। एक बार क्या हुआ, स्वामी ओमानंद जी अपने झज्जर गुरुकुल में ही थे, तो वहाँ पर एक व्यक्ति आता है इनके पास में जिसको मतलब सामने डसा हुआ था। उसके परिवार वाले उसको लेकर आते हैं। लगभग उसकी हालत भी मृत प्राय हो चुकी थी, लग पूरी हालत ख़राब हो चुकी थी उस व्यक्ति की। तो स्वामी ओमानंद जी कहते हैं काफ़ी समय लगा दिया आप लोगों ने इसको लेकर आने में, लेकिन वो प्रयास करते हैं, वही बूटी वो उसे देते हैं और मतलब कि बूटी देने के बाद में पंद्रह मिनट बाद फिर एक और बूटी देते हैं तो उसको थोड़ी कड़वी लगती है। इसकी एक खासियत और है, जिसको सांप डस लेता है ना, उसको यदि आप नीम के पत्ते खिलाएं या फिर कोई कड़वी चीज़ खिलाएं तो उसको कड़वापन नहीं लगेगा। यदि विषैला सांप ने डसा है तो, तो समझ लेना चाहिए हाँ इस पर विष चढ़ा है। और जब इस बूटी को देते हैं तो वो पता भी चल जाता है कि इसको सर्प मतलब कि विषैले सांप ने काटा है, बिना विषैले ने काटा है। यदि विषैले ने काटा होगा तो उसको कड़वापन नहीं लगेगा, लेकिन दूसरी जब खुराक देते हैं जब वो कड़वापन उसको लगता है और फिर ये तसल्ली हो जाती है कि हाँ भी ये विष इसका उतरने लगा है और ये दूसरी तीसरी खुराक में बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
तो उस बूटी का नाम क्या है? उस बूटी को दोस्तों अमृता, नाकुलि और महाराष्ट्र में नाय के नाम से उसको जाना जाता है। और ये महाराष्ट्र के अंदर काफ़ी प्रचुर मात्रा में होती है। और इसकी खासियत क्या है कि ये वहाँ पर मतलब कि लोग बाग इसको बुखार आदि दूर करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। काफ़ी इसके मतलब अलग अलग फ़ायदे हैं, लेकिन विष उतारती है ये शायद काफ़ी व्यक्तियों को नहीं पता होगा। तो आप साथ में देख भी रहे होंगे फ़ोटो जो आ रही है उसी की है। इसकी इसकी क्या है कि जहाँ से पत्ते निकलते हैं ना, वहीं से बराबर में सफ़ेद सफ़ेद इसके फूल भी निकलते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा कड़वी होती है। और इसको इस्तेमाल कैसे किया जाता है, स्वामी ओमानंद जी ने इसके बारे में बताया। देखिए, वो बताते हैं कि इसको ना छाँव में सुखा लिया जाता है इसको, और ऊपर से इसको काटना चाहिए, नीचे से नहीं उखाड़ना चाहिए, क्योंकि ये दोबारा फिर अगले जो चौमासा आएगा तो उसमें दोबारा ये उग जाती है। तो ऊपर से काट लो, इसको सुखा लो और इसको कूट लो अच्छे से, इसका पाउडर चूर्ण बना लो, इसको कपड़े छान करके रख लो। इसको देना कितना होता है, उन्होंने कहा एक मासा, एक मासा लगभग एक ग्राम से कुछ कम ही होता है, क्योंकि मुझे भी नहीं पता था मासा कितना होता है क्या होता है, तो मैंने इसके बारे में पढ़ा देखा तो यही बताया कि एक मासा एक ग्राम से कुछ कम होता है, इतनी मात्रा। यदि अधिक विषैला सर्प काटता है तो एक से दो मासे तक, दो मासा तक दे सकते हैं, यानी कि दो ग्राम से कुछ कम तक दे सकते हैं, बाकी एक ग्राम पर्याप्त मात्रा है। फिर पंद्रह मिनट बाद में फिर दूसरी मात्रा दी जाती है। इसको लेना कैसे है, लेने का तरीका दोस्तों यही है कि जैसे कि दूध है या फिर आपका पानी है, शहद है, इनके साथ में आप ले सकते हैं। मतलब गले से नीचे इसको उतरना, शरीर में इसको जाना चाहिए और जाते ही अपना कार्य शुरू कर देती है, कितना विषैले सर्प ने आपको काटा हो। अब किसी की ज़िंदगी ना हो तो अलग बात है। देखिए एक चीज़ और बताता हूँ मैं, काफ़ी व्यक्ति कहते हैं कि जो सांप ने मान लीजिए काट लिया, मान लीजिए मेरी इस उंगली पर काट लिया, तो बंधन जो लगाया जाता है उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको देता हूँ। ये जोड़ है ना, यहाँ पे काटा तो तुरंत यहाँ मैंने एक जोड़ यहाँ पे बंधन लगा दिया टाइट, ताकि खून ऊपर ना जाए। फिर एक बंधन मैंने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। अब इसमें ज़्यादातर लोग क्या मूर्खता करते हैं, आधे घंटे से फालतू ये बंद लगा नहीं रहना चाहिए। यदि आधे घंटे से फालतू ये इतना टाइट बंद होता है लगा रहेगा तो नीचे का हिस्सा मतलब पूरी तरीके से निष्क्रिय हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। विष उतरने के बाद में भी हो सकता है उस हिस्से को काटना पड़े। तो क्या तो आप बिल्कुल टाइट लगाइए या फिर आप उसको बिल्कुल ऐसे लगाइए, थोड़ा सा दबाव बना के जो रक्त का प्रवाह बिल्कुल आराम आराम से धीरे से जाए, ताकि आप चिकित्सक के पास में पहुँचें तो थोड़ा सा समय लगे उसको ऊपर की तरफ जाने में। और एक चीज़ और, जैसे हम बंद लगाते हैं तो तुरंत उसको नहीं खोलना चाहिए। ये सारी चीज़ मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ, स्वामी ओमानंद जी ने बताई है, चिकित्सक थे बहुत बड़े। तो वो कहते हैं कि अचानक से बंद को नहीं खोलना चाहिए, जब विष हमारे शरीर से समाप्त हो जाए तब उस बंद को खोलना चाहिए, ठीक। और क्यों? क्योंकि जैसे ही आप बंद को खोलेंगे तो तुरंत मरीज को मरते हुए देखा गया है, ऐसा स्वामी ओमानंद जी ने बताया। और ये वास्तविकता है, क्योंकि बंद हम खोलेंगे तुरंत प्रवाह एकदम से जो विष का जो रक्त एकदम से जाएगा वेग के साथ में, और आदमी हृदय में गया और ख़त्म।
तो इस तरीके से उन्होंने इस चीज़ के बारे में बताया और बहुत ही गंभीरता से बताया। और चीरा, जो चीरा आदि लगाते हैं, कई व्यक्ति क्या करते हैं, काफ़ी लगा देते हैं, जैसे कि खून अधिक निकलता है, खून अधिक निकलने के कारण ही मृत्यु हो जाती है। तो ये औषधि काफ़ी ज़्यादा प्रभावकारी और काफ़ी ज़्यादा काम आ सकती है। तो आप इसको रखिए और लोगों को बताइए, लोगों को बचाइए। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ये औषधि देखिए उनको कितनी कठिनता से, कितनी मुश्किल से मिली थी उत्तर प्रदेश में, क्योंकि अपने आर्य समाज के सन्यासी हर जगह प्रचार करते रहते हैं। तो उत्तर प्रदेश में एक व्यक्ति था जो कि मतलब कि सर्प चिकित्सा किया करता था और फ्री में ही किया करता था, किसी से कोई पैसा नहीं लेता था। लेकिन एक कमी थी उसमें कि वो जो जड़ी बूटी इस्तेमाल करता था वो किसी को बताता नहीं था। क्यों नहीं बताता था? क्योंकि वो जानता था यदि बताया, इसका प्रयोग किया, लोग इस तरह लाखों रुपए भी कमा कमाने के पीछे मतलब भाग सकते हैं, लोगों से अनेकों पैसे ले सकते हैं। तो वो चाहता था कि जो भी इसका इस्तेमाल करे वो फ्री में ही इस्तेमाल करे, लोगों की सेवा भाव से इस्तेमाल करे इसके बारे में। तो बता नहीं रहा था। तो अपने एक सन्यासी जी थे जो कि वहाँ पर मतलब उसके मित्र थे, तो उन्होंने काफ़ी मुश्किल से, कठिनता से उसको जो है पता किया और फिर बाद में उनको अपना गुरु माना उन्होंने कि आपने मुझे इतनी अच्छी जानकारी दी। फिर स्वामी ओमानंद जी के पास में जानकारी पहुंची थी, इस जड़ी बूटी के बारे में उनको पता चला था, ऐसे विष को बिल्कुल ख़त्म कर देती है। मतलब उनका इस पर इतना ज़्यादा आत्मविश्वास था कि वो कहते हैं कि सौ में से निन्यानवे व्यक्तियों को उन्होंने बचाया है, एक परसेंट व्यक्ति ही जो है मृत्यु के मुंह में गए हैं, बाकी निन्यानवे व्यक्तियों को उन्होंने बचाया है इसी जड़ी बूटी से। और भी अनेकों जड़ी बूटियों के बारे में उन्होंने इस पुस्तक में लिख रखा है। जल्दी मैं इसकी पीडीएफ बनाकर जो है दूंगा आप लोगों को और आप इससे जो है लाभ उठा पाएंगे। आगे भी मैं थोड़ी सी और जानकारी आपको सर्प चिकित्सा के बारे में देने का प्रयास करूंगा। और एक चीज़ और कि महाराष्ट्र मैंने इसके ना पौधे के बारे में सच के ज़्यादा मिला नहीं, लेकिन किसी भाई ने मुझे भेजी, एक वीडियो भेजी और इसके बारे में भेजा, तो मैंने इसके बारे में देखा। तो कुछ महाराष्ट्र वाले भाई हैं, उनकी कोई वीडियो है, तो वहाँ पर उन्होंने अपनी वीडियो में इस जड़ी बूटी को दिखाया है। तो आपका वो लिंक भी उनको, उनकी वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ पर जाना और उसको ध्यान से देखना, ठीक है। और इसका जो है प्रयोग करना और लोगों का जीवन बचाने का प्रयास करना। आप मान लीजिए कि जीवन भी नहीं बचता, किसी को आपको लगता है जीवन भी नहीं बचेगा, तो आप प्राथमिक उपचार के रूप में तो प्रयोग कर सकते हैं ना। मान लीजिए आपके आसपास में कहीं पर डॉक्टर आदि अस्पताल नहीं है, तो आप प्राथमिक उपचार में तो भाई इसका इस्तेमाल कर ही सकते हो, किसी का जीवन तो बचा सकते हो ना। वरना पता है कैसा होता है, कई सर्प ऐसे जो रात को सोते हुए काट जाते हैं, अचानक फिर एक डेढ़ घंटे पास पेट में दर्द होता है, जलन होती है शरीर में, और फिर आदमी जब तक डॉक्टर के पास जाता है देर होती है, मर जाता है। तो ऐसी अवस्था में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और लोगों का जीवन बचा सकते हैं। मेरे पास में अभी ये औषधि नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा जल्दी इस औषधि को हासिल करूं, प्राप्त करूं और फिर जो है लोगों में बांटूं, लोगों को दूं और समझाऊं, ताकि प्राथमिक चिकित्सा के रूप में वो इसका प्रयोग करें और डॉक्टर के पास जाए, जब तक उनका जीवन बच बच जाएगा, कोई मृत्यु का भय होगा ही नहीं।
तो दोस्तों इंतज़ार कीजिए, जल्दी ही मैं प्रयास करूंगा। ये पुस्तक काफ़ी महत्वपूर्ण है, हर किसी के पास में पुस्तक होनी चाहिए। तो मैं इस पुस्तक को जल्दी से भी जल्दी पीडीएफ बनाकर इस एक हफ्ते में ही मैं आपको इसको दे दूंगा, ताकि आप इसका लाभ उठा पाएँ। और अभी तक आपने ये आखिर तक वीडियो देखी तो आप काफ़ी मतलब लगन है आपके मन में कि हाँ हम भी कोई जान के लिए किसी जीवन बचाने का प्रयास करें। बाकी ठीक है दोस्तों, नमस्ते, जय श्री राम, फिर मिलता है किसी वीडियो के साथ में।